Hello students, welcome back to Lakshya classes. तो हमारा कम्युनिटी के अंदर काफ़ी कुछ पोर्शन कंप्लीट हमने कर लिया है, लगभग लगभग समाप्त होने के कगार पे आ गए हैं हम। तो आखिरी चैप्टर्स चल रहे हैं हमारे। तो अभी हम आज ना ऑक्यूपेशनल हेल्थ पढ़ेंगे और उसके बाद में दो चार टॉपिक हमारे और बाकी हैं, तो जल्दी से फिर हम कम्युनिटी को कंप्लीट करेंगे। तो आज कोशिश करते हैं जितना मैक्सिमम पोर्शन आज हो जाए, क्योंकि थोड़ा ऑक्यूपेशनल हेल्थ डिटेल में पढ़ लेंगे इसको अपन। शुरू करते हैं। तो ऑक्यूपेशनल हेल्थ में होता क्या है? ऑक्यूपेशनल हेल्थ, ऑक्यूपेशन का मतलब क्या होता है? ऑक्यूपेशन का मतलब होता है व्यवसाय। तो आपके काम से जो आपकी हेल्थ जुड़ी है उसकी बात यहाँ पर होती है। अब कोई आदमी बोलेगा साहब मैं तो जो है कंप्यूटर ऑपरेटर हूँ, दिन में बैठ कर सिर्फ कंप्यूटर चलाता हूँ, तो मेरे लिए क्या नुकसान है? तो उसके भी नुकसान है, क्योंकि कंप्यूटर से आंखों की प्रॉब्लम होती है, बैठने का पोस्चर होता है कि आप किस तरह से बैठे हो, किस तरह की कुर्सी पे बैठे हो, वो सारी चीज़ें भी इसमें मायने रखती है। जनरली ऑक्यूपेशनल हेल्थ हम लेबर्स के लिए बात करते हैं, श्रमिक या जो लेबर माइन में काम करते हैं या जो फैक्ट्रीज में काम करते हैं, इन जनरल हम उनके लिए बात करते हैं, क्योंकि जो फिजिकल बीमारियां उनमें चांसेस ज़्यादा होते हैं, है ना। तो ऑक्यूपेशनल हेल्थ है क्या और सबसे पहले किसने बताया? तो सबसे पहले सन 1950 में इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन और WHO ने मिलकर के बात करी ऑक्यूपेशनल हेल्थ के बारे में कि ऑक्यूपेशनल हेल्थ में हमको करना क्या है। तो ऑक्यूपेशनल हेल्थ में हमको क्या करना है कि हमको जो लेबर है, हमारे जो ऑक्यूपेशन हेल्थ में जो लोग काम कर रहे हैं, उन लोगों को बचाना है उस ऑक्यूपेशन की बीमारी से। अब जैसे माइन में कोई आदमी काम करता था तो माइंस में जो डस्ट उड़ती थी, उस डस्ट से उसके लंग्स खराब हो जाते थे। हम पढ़ाएंगे आपको कौन कौन सी डिजीज होती थी। तो उनको बोला इनको बचाओ यार, इसी बीमारी से बचाओ, इनको नहीं होनी चाहिए, वरना क्या होगा, दूसरे लोग नहीं आएंगे काम करने, या जो व्यक्ति अभी काम कर रहा है अगर बीमार पड़ जाएगा तो फिर काम कौन करेगा। और ह्यूमन ग्राउंड भी था, इंसानियत भी है कि हमारे यहाँ कोई व्यक्ति काम कर रहा है और हमारे काम की वजह से बीमार पड़ रहा है तो उसकी जिम्मेदारी भी हमारी है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर थी। तो क्या क्या बोला था ILO ने 1950 में WHO के साथ मिलकर के। ILO मतलब इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। तो इसने बोला कि हमको प्रमोट करना है और मेंटेन करना है। क्या मेंटेन करना है? हमारे वर्कर्स का physical, mental and social wellbeing, जो कि हेल्थ की डेफिनेशन है। हेल्थ क्या करती है? Physical, mental, social wellbeing of an person. तो हमने यहाँ क्या किया, वही बात कह दी कि WHO ने तो हमारे पास तो हेल्थ की डेफिनेशन है वो ले जाओ। WHO ने बोला फिजिकल, मेंटल, सोशल वेलबींग उपयोग कर लो ILO वाले। तो ILO वालों ने इस शब्द का उपयोग कर लिया। दूसरा, प्रिवेंट करना है। किस चीज़ से प्रिवेंट करना है? कि हेल्थ में कोई भी प्रॉब्लम हो इस बात से प्रिवेंट करना है, ठीक है, prevent worker from departure due to health cause. तीसरा, प्रोटेक्ट करना है। किस चीज़ से प्रोटेक्ट करना है? कोई भी हैजार्ड हो जाए, कोई भी एडवर्स इफेक्ट हो जाए। देखो दो चीज़ें इसमें है, एक तो लगातार काम करने की वजह से बीमारी, और एक आप जहाँ काम कर रहे हो वहाँ कोई सडन कोई प्रॉब्लम होगी, उसकी वजह से अगर कोई प्रॉब्लम होती है, उसकी वजह से कोई दिक्कत आती है, तो वो प्रोटेक्ट करना है। प्रिवेंट करना और प्रोटेक्ट करना दो अलग अलग चीज़ें होती है। प्रिवेंट तो आप बीमारी से करोगे और प्रोटेक्ट किससे करोगे? प्रोटेक्ट किसी भी डिजास्टर से कर सकते हो, कोई हेजार्ड से कर सकते हो, है ना। जैसे मान लो आप एक एसिड फैक्ट्री में काम करते हो, तो वह एसिड फैक्ट्री में काम करते हो तो उस एसिड की जो धुआं है वो धुआं आपके लंग्स को ख़राब कर सकता है, तो उससे बचने के लिए मास्क लगा के रखो, तो ये तो हुआ प्रिवेंशन फ्रॉम डिजीज। लेकिन प्रोटेक्शन क्या है कि जहाँ हमारा एसिड स्टोर रहता है, अगर वो स्टोर जहाँ पे होता है वहाँ हमारा कोई आदमी गुजर रहा है, कोई वर्कर गुजर रहा है, वो स्टोर में से कुछ एसिड गिर गया उसके सिर पे, तो वो हेजार्ड डेवलप हो गया, तो वो हो गया प्रोटेक्ट। तो प्रोटेक्शन होता है एक्सीडेंट से, प्रिवेंशन होता है बीमारियों से, दो अलग अलग चीज़ें हैं यहाँ पे। तीसरा है place and maintain a worker in an occupational environment adapted to his her physiological ability. तो आप अपने जो वर्कर है उनको ऐसे एनवायरनमेंट में प्लेस करना या मेंटेन रखना जो उसकी एबिलिटी के हिसाब से हो, ये एर्गोनॉमिक्स कहलाता है, इसके अपन बाद में बात करेंगे इस बारे में। इसके बाद में आ जाता है कि जो ऑक्यूपेशनल डिजीज़ हैं ये दो तरह की होती है। एक तो वर्क रिलेटेड डिजीज़ में दो बात आती हैं कि या तो वर्कर की खुद की क्या हेल्थ थी पहले से, और हमारा वर्कर जो था उसकी वर्क प्लेस में जहाँ काम कर रहा था उस काम कर रहा था वहाँ क्या क्या फैक्टर थे। तो जहाँ पे वो काम कर रहा था वहाँ उसको एक्सपोजर हो रहा था किसी केमिकल का, ड्यूरेशन ऑफ एक्सपोजर कितना ज़्यादा हो रहा था, फिजिकल प्रॉपर्टी क्या थी उस केमिकल की, मैग्नीट्यूड ऑफ एक्सपोजर कितना ज़्यादा हो रहा है, टाइमिंग ऑफ एक्सपोजर किस समय हो रहा है, ये सारी चीज़ें तो फैक्ट्री से या आपके वर्क प्लेस से रिलेटेड है। इंसान से रिलेटेड क्या है कि उसका जेनेटिक फैक्टर क्या था, वो डिजीज के लिए ससेप्टेबल था, उसकी खुद की लाइफ स्टाइल कैसी है, उसकी खुद की उम्र क्या है, उसकी प्रजाति क्या है, उसका लिंग क्या है, मेल या फीमेल, या उसकी खुद की मेडिकल हिस्ट्री क्या है। तो ये सारी चीज़ें भी काफ़ी हद तक सपोर्ट करती हैं, क्योंकि खुद आप पहले से बीमार हो, आपकी खुद की कोई जेनेटिकल प्रॉब्लम है और आप ऐसे माहौल में गए वहाँ जाके और बीमारी लेके आ गए, तो ये दो चीज़ें फैक्टर हैं। ये इसीलिए प्री प्लेसमेंट एग्जामिनेशन होते हैं। प्री प्लेसमेंट एग्जामिनेशन क्या होता है, किसी भी आदमी को नौकरी से पहले उसका एग्जामिनेशन किया जाता है। अब मान लो आपको रेलवे में नौकरी मिल रही है कि आपका काम है ड्राइवर का, अब आपकी आंखों की जांच कराई नहीं, आपको बराबर आपको दिखाई नहीं देता, बराबर दूर का दिखता नहीं है, तो आपको नौकरी नहीं मिलेगी, you are not fit for the job. तो प्री प्लेसमेंट एग्जामिनेशन है वो, है ना। इसके बाद में आ जाता है ऑक्यूपेशनल हेल्थ हैजार्ड। तो कितने तरह के हेल्थ हैजार्ड हो सकते हैं? फिजिकल हो सकते हैं, केमिकल हो सकते हैं, बायोलॉजिकल हो सकते हैं, मैकेनिकल हो सकते हैं, साइकोलॉजिकल हो सकते हैं। ये मैं एक एक करके आपको डिटेल में बताता चलूँगा। सबसे पहले फिजिकल हैजार्ड आ गया। फिजिकल क्या है? फिजिकल होते हैं शारीरिक हैजार्ड। शारीरिक हैजार्ड जैसे गर्मी से, ठंड से, घर्षण से, फ्रिक्शन सड़क सतह पर लग गया उससे, या फिर और क्या हो सकता है, रेडिएशन हो गई, है ना, और नॉइस हो गई, तेज शोर हो गया, ये सारा हमारा फिजिकल मेथड्स के अंदर आते हैं, फिजिकल हैजार्ड्स के अंदर आते हैं। जैसे हीट है, गर्मी की वजह से झुलस सकती है स्किन, हीट क्रैम्प्स हो सकते हैं, ज़्यादा फीवर आ सकता है, कोल्ड की वजह से फ्रॉस्ट बाइट, ट्रेंच फुट वगैरह हो सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें मैंने एक एक करके डिस्क्राइब करी है, ये मैं आपको आगे लेके चलता हूँ। तो सबसे पहले हम नॉइज़ के बारे में बात करते हैं। मान लो आप ऐसी कंपनी में, ऐसी फैक्ट्री में काम कर रहे हो जहाँ शोर ज़रूरत से ज़्यादा हो रहा है, तो जो लगातार शोर के एक्सपोजर में आदमी रहेगा, नॉइज़ के एक्सपोजर में आदमी रहेगा, उसको क्या हो सकता है, उसका हियरिंग लॉस हो सकता है। तो हियरिंग लॉस होने से पहले डायरेक्ट नहीं हो जाता, दो तरह की फेज आती है इसमें, एक टेम्प्रेरी लॉस आता है और एक परमानेंट लॉस आता है। टेम्प्रेरी लॉस कब होगा? टेम्प्रेरी लॉस या टेम्प्रेरी शिफ्ट, इसको ऑडिटरी फैटिग कहते हैं। फैटिग का मतलब था थकान, यानी कि कानों की थकान, कान थक जाते हैं, थोड़ी देर के लिए सुनना बंद कर देते हैं। ये कब होगा? जब 90 डेसिबल ध्वनि को नापने का या शोर को नापने की जो यूनिट है वो होती है डेसिबल, तो 90 डेसिबल से ज़्यादा अगर साउंड प्रोड्यूस हो रही है तो उसमें ऑडिटरी फैटिग हो सकती है। और वहाँ पर जनरली 16 से 48 घंटे यानी कि 2 दिन के अंदर अंदर आदमी वापस से नॉर्मल हो जाता है। लेकिन एक होती परमानेंट। परमानेंट कब होगी? जब 100 डेसिबल से ऊपर जब साउंड होगी तो यह परमानेंट हियरिंग डिसेबिलिटी हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद देखो कुछ चीज़ें हैं यहाँ पे कि हमारे पास में 85 डेसिबल हमारी मैक्सिमम परमिसिबल लिमिट दे रखी है, यानी कि आपको जो आवाज़ अपने आसपास में रखनी है मैक्सिमम लिमिट उसकी 85 है। 85 के ऊपर आपके कान जो है वो नुकसान कानों को पहुंचना शुरू हो जाता है, ये है बात। ट्रेन जैसे स्टेशन से पास होती है तो 110 डेसिबल की ध्वनि साउंड प्रोड्यूस करती है, 110, उसको लंबे समय तक नहीं चल सकते। मोटर कार का हॉर्न 120, 140 से दर्द चालू हो जाएगा। अगर 140 डेसिबल की साउंड आप सुन रहे हो तो आपके कानों में दर्द चालू हो जाता है। और 160 डेसिबल की अगर आपके पास में साउंड आ गई कानों पे तो आपके कान के अंदर पर्दा फट जाएगा, मैकेनिकल डैमेज यहाँ पर हो जाएगा। अब इसमें देखो ये बातें कैसे आई, जैसे आपने कभी देखा होगा फिल्मों में कि कहीं बम फटता है और बम की धमाके से कानों से खून आ जाता है, कई फिल्मों में ऐसा सीन दिखाया है। वो हुआ क्या, बम का धमाका इतना ज़्यादा था कि उसने 200-300 डेसिबल प्रोड्यूस किया तो आपका कान का पर्दा फट गया और ब्लीडिंग चालू हो गई। तो ये देखने को मिलता है कई बार। तो यहाँ पर अपने को ध्यान रखना है 85 मैक्सिमम परमिसिबल है, ये एग्जाम में पूछा जाता है। जनरली हमारे पास में हमारे बेडरूम में 25 डेसिबल तक शोर होता है, इसलिए हम उसमें आराम से सो सकते हैं। क्लासरूम में 30 से 40 डेसिबल होता है, इसलिए कई बच्चे क्लासरूम में भी सो जाते हैं, ठीक है, 30 से 40 डेसिबल है।
कहीं पे भी लाइब्रेरी में 35 से 40 है, लेबोरेटरी में 40 से 50, वार्ड में 20 से 25। वार्ड में 20 से 25 क्यों, 20 से 35 क्योंकि वार्ड में पेशेंट को सोता भी है तो वो 20 से 35 बेडरूम के लेवल में रहेगा। ऑफिस में जनरली 35 से 40 डेसिबल और लिविंग रूम में लगभग 40 डेसिबल का साउंड होता है। तो आपको ये ज़्यादा याद करने की इसमें ज़रूरत नहीं है, ये काम का नहीं है। काम का ये इसमें 85 वाला काम का है। मैकेनिकल डैमेज 160 पे होता है, दर्द 140 पे चालू हो जाता है, ये काम का है आपके। इसके बाद वाइब्रेशन। अभी वाइब्रेशन क्या आ गया? <clears throat> Vibration भी एक तरह का फिजिकल एंटाइटी है, एक तरह के फिजिकल कैरेक्टर है। आपके मोबाइल में वाइब्रेशन होता है, जेब में मोबाइल पड़ा है, आप वाइब्रेशन हो आपको पता लग जाता है कि मेरा मोबाइल बजा, वो चीज़ भी प्रॉब्लम कर सकती है। अब मोबाइल के वाइब्रेशन से तो नहीं होगी प्रॉब्लम, लेकिन जो लोग काम कर रहे हैं जहाँ लगातार वाइब्रेशन का सामना उनको करना पड़ रहा है, तो यहाँ पर दो तरह का वाइब्रेशन होता है। एक होता है लोकलाइज वाइब्रेशन और एक होता है पूरी बॉडी का वाइब्रेशन। तो लोकलाइज वाइब्रेशन कैसे होगा? जो लोग ड्रिल का काम करते हैं, ड्रिल मशीन चलाते हैं, उनके हाथों में ड्रिल मशीन पकड़ी होती है और वो मशीन से ड्रिलिंग कर रहे होते हैं, तो वो वाइब्रेशन से उनके हाथ लगातार हिलते हैं। वो लगातार हाथ हिलने की वजह से उनके हाथों में बीमारी हो सकती है। और अगर कोई ऐसी चीज़ है जिससे उनकी पूरी बॉडी का वाइब्रेशन हो रहा है, जैसे जेसीबी चलाने वाला पर्सन या कोई बड़ा जेसीबी जैसी कोई बड़ी मशीन चला रहा हो जिसमें पूरी बॉडी हिल रही हो, गैंगसा वगैरह चला रहे हो, पूरी बॉडी हिल रही हो, तो उससे उनकी पूरी बॉडी थकान में आ जाती है। तो इसमें क्या क्या चीज़ें देखने को मिलती है वाइब्रेशन के अंदर? सेगमेंटल और होल बॉडी। सेगमेंटल का मतलब सिर्फ एक टुकड़े में, जैसे देखो ये आदमी कटर मशीन चला रहा है तो इसका हाथ हिलता रहेगा लगातार, तो इसके हाथ में वाइब्रेशन होंगे, उस वाइब्रेशन से स्किन खराब हो सकती है, इस तरह की प्रॉब्लम हो सकती है। इसको बोलते हैं hand arm vibration syndrome, HAVS। कभी सुना भी नहीं होगा आप लोगों ने, हैंड आर्म वाइब्रेशन सिंड्रोम, ऐसी चीज़ भी हो सकती है। इसके अंदर उंगलियों में टिंगलिंग होगी, नंबनेस हो सकती है, यानी कि नंबनेस मतलब सुन्नता आ सकती है, ब्लेंचिंग हो सकती है, यानी कि उंगलियां लाल पड़ सकती हैं, दर्द हो सकता है। ये तो है सेगमेंटल, जो कि केवल पर्टिकुलर एक सेगमेंट में होता है। दूसरा है होल बॉडी वाइब्रेशन, पूरी बॉडी में। जैसे ये देखो जेसीबी टाइप की मशीन चला रहा है तो इसकी पूरी बॉडी इसकी वजह से हिलती रहेगी, तो इसको थकान थकान रहेगी, लोकल प्रॉब्लम नहीं होगी इसमें, इसको फैटीग होगा, चिड़चिड़ापन रहेगा, हेडेक होगा। अब जैसे आप कभी ट्रैफिक में लंबे समय तक गाड़ी चला के आते हो, थक जाते हो, उसके थकान का कारण सिर्फ गाड़ी नहीं होती, क्योंकि वहाँ ट्रैफिक में इतना बड़ा नॉइस होता है, जो शोर होता है, हॉर्न का शोर होता है, उसकी वजह से आपके दिमाग पर असर पड़ता है, क्योंकि वो कान से दिमाग को असर जाता है और उसकी वजह से चिड़चिड़ापन और थकान की प्रॉब्लम चालू हो जाती है। अब इसके बाद आता है कि हीट की वजह से क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती है। तो मोस्ट कॉमन प्रॉब्लम होती है प्रिकली हीट, जिसको हम मिलिएरिया रुब्रा बोलते हैं। प्रिकली हीट क्या होता है? प्रिकली हीट जैसे पसीने की वजह से स्किन पे दाने निकल के आ जाते हैं, छोटे बच्चों में घमौरियाँ जिसको बोलते हैं, नॉर्मल भाषा में घमौरी बोलते हैं इसको, है ना, इसको घमौरी बोलते हैं। प्रूराइटिक रेश होते हैं, ईचिंग चलती है और लाल लाल स्किन हो जाती है। तो ये तो बहुत कॉमन प्रॉब्लम है, ये तो देखने को मिल जाती है। दूसरी होती है हीट क्रैम्प्स। ये हीट क्रैम्प्स क्या चीज़ है? क्रैम्प मतलब होता है सिकुड़ जाना, ये क्रैम्प मतलब मसल में क्रैम्प आना। तो आपने मैच देखते दौरान देखा होगा कई बार कि क्रिकेटर लंबे समय तक मैच खेल रहा है, टेस्ट मैच खेल रहा है, वनडे मैच खेल रहा है, तो उसकी मसल्स में क्रैम्प आ जाता है। स्पेशली कब आता है? जब कहीं वो गर्म जगह पे खेल रहा हो, गर्मी में कोई ऐसी जगह खेल रहा हो जहाँ पर गर्मी ज़्यादा पड़ती है, जैसे चेन्नई में खेल रहा है वहाँ गर्मी ज़्यादा पड़ती है, या मान लो गर्मी के सीजन में जो मई जून के महीने में क्रिकेट में चल रहा है तो खिलाड़ियों के मसल पुल कर जाती है, बोलते हैं मसल में क्रैम्प आ गया। तो वो क्रैम्प क्यों आता है? वो गर्मी की वजह से आता है, उसको हीट क्रैम्प बोलते हैं। पाँव में स्पेशली देखने को मिलता है। पाँव में कौन सी मसल में? जांघ वाली मसल में। जांघ वाली मसल को क्या बोलते हैं? सार्टोरियस मसल बोलते हैं। तो जनरली उस मसल में क्रैम्प देखने को मिलता है। इसके बाद में हीट एग्जॉशन। एग्जॉशन मतलब थकान। हीट की वजह से आदमी थक जाता है, थक जाता है तो उसको मेंटल लेवल उसका थोड़ा डाउन हो जाता है। डाउन मतलब कि उसको दिमाग से संबंधित प्रॉब्लम आएगी, उसको डबल विजन हो सकता है, डिजीनेस हो सकती है, फटीग हो सकता है, वर्टाइगो हो सकता है, विजन में प्रॉब्लम आ सकती है। तो डिजीनेस होना, फेंटिंग, फेंटिंग मतलब बेहोश होना, ब्लरिंग ऑफ विजन, धुंधला दिखाई देना, कोल्ड स्किन, स्वीटी स्किन होती है, पसीना निकलता है तो स्किन जो है कोल्ड हो जाती है। तो ये हीट एग्जॉशन होता है, आप हीट से थक गए। इसके बाद आता है हीट स्ट्रोक, जिसे आम भाषा में हम लू लगना बोलते हैं। लू लगना, लू लग जाती है, लू लग गई, इसको हीट स्ट्रोक हो गया। क्या होगा हीट स्ट्रोक में? इतना ज़्यादा गर्मी हो जाएगी शरीर के अंदर, गर्मी की वजह से कि आपका साइनोसिस हो जाता है स्किन का, मसल्स ट्विचिंग हो जाती है, मसल फड़फड़ाने लग जाती हैं, डिसोरिएंटेड बिहेवियर हो जाता है आदमी का, कंफ्यूजन में चला जाता है आदमी, डिहाइड्रेशन हो जाता है, डेलीरियम में चला जाता है और कन्वल्जन आ जाता है, तान तक आने लग जाती है। इतना जो है हीट स्ट्रोक के अंदर हो जाता है ये गर्मी की वजह से। अब आप जहाँ काम कर रहे हो वहाँ इतना गर्म माहौल है, फर्नेस चल रही है, कोई कंपनी फैक्ट्री में जहाँ काम कर रहे हो मेटल प्रोसेस होता है, मेटल को 3000 डिग्री तक गर्म करा जा रहा है, उसके आसपास का पूरा एरिया गर्म है, तो वहाँ आपको हीट स्ट्रोक की संभावना बनती है। हीट स्ट्रोक क्यों हुआ? क्योंकि बॉडी का हीट रेगुलेशन मैकेनिज्म जो है दिमाग का, वो खराब हो गया। क्यों खराब हो गया? क्योंकि टेम्परेचर बहुत हाई था। कितना था? 110 डिग्री फ़ारेनहाइट से ऊपर टेम्परेचर चला गया आपके शरीर का, इसलिए ऐसा हुआ, ठीक है ना। अब किसका गया? आपके शरीर का गया। 110 डिग्री हवा का नहीं है, क्योंकि 110 डिग्री हवा में तो हम कितनी बार जा चुके हैं। 198.7 हमारा नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर होता है, 102 103 तक तो नॉर्मल बुखार आता है आदमी को, और 50 डिग्री 60 डिग्री तक तो हम 50 डिग्री तक तो हम गर्मियों में देखते हैं 50 डिग्री बंद हो जाता है। अपन गैस के पास खड़े होते हैं कभी कभार, या कभी किसी चूल्हे के पास खड़े होते हैं तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा टेम्परेचर प्रोड्यूस होता है। तो वो गर्मी की वजह से आपकी बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाता है। वो टेम्परेचर बुखार की वजह से नहीं आया, वो आपके एक्सटर्नल हीट की वजह से आया और 110 डिग्री फ़ारेनहाइट से ऊपर चला गया, तो आपके दिमाग का जो हीट रेगुलेशन मैकेनिज्म उसने काम करना बंद कर दिया, तो डेलीरियम हो जाएगा। डेलीरियम का मतलब क्या होता है? डेलीरियम का मतलब क्या होता है? आपको कुछ पता नहीं चल रहा है। डेलीरियस मतलब वो आदमी बेचैन हो गया, हाथ फेंक रहा है, पाँव फेंक रहा है, उसको कुछ नहीं पता चल रहा, उसको ये नहीं पता चल रहा कि वो व्यक्ति क्या बोल रहा है, क्या कर रहा है, इसको डेलीरियम बोलते हैं, ठीक है। कन्वल्जन, तान आना, पार्शियल और complete loss of consciousness, coma में जा सकता है आदमी, बेहोश हो सकता है लू में, ठीक है। अब इसमें करें क्या, तो हमको पानी का रिप्लेसमेंट करना है, उसको आईवी फ्लूइड दे दो, है ना, फ्लूइड वगैरह दे दो, और बाकी प्रोटेक्टिव डिवाइस यूज़ करना और सब चीज़ें है, मतलब उसको वे वाइट कलर के कपड़े पहनो, लूज कपड़े पहनो, है ना, पानी बराबर पी करके आओ, ये सब चीज़ें, ORS बराबर पीते रहो, तो वो सारी चीज़ें हैं। इतना जो तक का नहीं है। हमारे पास अस्पताल में पेशेंट आएगा, हम आईवी फ्लूइड लगा देंगे, ट्रीटमेंट कर देंगे, वो एक अलग चीज़ है। लेकिन मतलब बचाने के लिए बात कर रहे हैं, तो बचाने के लिए क्या पानी वानी बराबर पी करके जाओ, कोशिश करो ज़्यादा लगातार उसके संपर्क में ना रहें हीट के। तो इसके बाद में हीट हाइपर पायरेक्सिया, हाइपर मतलब ज़्यादा, पायरेक्सिया मतलब टेम्परेचर, तो बॉडी का टेम्परेचर ज़्यादा हो गया, मतलब फीवर नहीं आया, फीवर नहीं है, इसको फीवर नहीं बोलेंगे, इसको बोलेंगे पायरेक्सिया। तो हाइपर पायरेक्सिया हो गया, बॉडी का टेम्परेचर बढ़ गया, कितना हो गया, 106 डिग्री के ऊपर हो गया। इसके जस्ट बाद अगर जब बढ़ता बढ़ता 110 डिग्री फ़ारेनहाइट के ऊपर हो गया तो क्या हो जाएगा, हीट स्ट्रोक हो जाएगा। ठीक है, लगातार हीट के एक्सपोजर की वजह से ऐसा होता है। ठीक, इसके बाद आता है हीट एग्जॉशन, जो मैं बता चुका हूँ। क्यों होता है हीट एग्जॉशन, कि लगातार गर्मी की वजह से आपकी बॉडी से पसीना निकलता है, उसकी वजह से वाटर का लॉस होता है एंड then salt का लॉस होता है। ये दोनों लॉस होने की वजह से हीट एग्जॉशन होता है और ये जनरली 102 डिग्री के आसपास में हो जाता है। 102 डिग्री जो टेम्परेचर रहेगा, 102 डिग्री फ़ारेनहाइट। तो हमने सबसे पहले हीट स्ट्रोक 110 के ऊपर, 106 से 110 के बीच में हाइपरपायरेक्सिया और 102 के आसपास होगा हीट एग्जॉशन। इसमें वही डिजीनेस, वीकनेस, फैटीग वाले सिम्टम्स आते हैं। फिर आता है हीट क्रैम्प। हीट क्रैम्प क्यों होगा? लगातार क्रिकेट खेल रहे हो, मैदान में खेल रहे हो, क्या होगा, पसीना आएगा, उस पसीने की वजह से बॉडी से सोडियम का लॉस होगा, क्लोराइड का लॉस होगा, मसल में सोडियम का लॉस होगा तो मसल हमारी कॉन्ट्रैक्ट जरूरत से ज़्यादा हो जाएगी, उसमें क्रैम्प डेवलप हो जाएंगे। भाई मसल कॉन्ट्रैक्शन सोडियम करवाता है, कैल्शियम करवाता है, तो वहाँ पर मसल कॉन्ट्रैक्शन ज़्यादा डेवलप हो जाएंगे और हीट क्रैम्प हो जाएगा। उसमें रीजन क्या है, heavy muscular work in high temperature. तो हाई टेम्परेचर पे आप हेवी मस्कुलर वर्क कर रहे हो, हाई टेम्परेचर पे हेवी मस्कुलर वर्क कौन करता है? या तो गर्मी के टाइम पर कोई आदमी, किसान बेचारा खेती कर रहा है, या तो ये हो सकता है, है ना, या दूसरा क्या हो सकता है, कोई मजदूर है, अपना बोरियां उठा रहा है, धूप में काम कर रहा है, मंडी में काम कर रहा है, ये भी एक हो सकता है। इससे बहुत ज़्यादा दर्द होता है मसल्स में, बहुत पेनफुल रहती है कंडीशन। ठीक है, अब नेक्स्ट कंडीशन आ जाती है इसके बाद में हीट सिंकोप। क्या होता है देखो इसको, सिंकोप का मतलब क्या है? सिंकोप का मतलब होता है बेहोश होना। क्यों बेहोश होता है? ब्रेन में सप्लाई ब्लड की कम हो जाती है जनरली। पोस्चरल सिंकोप बहुत देखने को मिलते हैं। आप लेटे हुए हो, सडनली खड़े हुए, ब्रेन में सप्लाई ब्लड की कम होती है, आपका ब्लैकआउट हो जाता है। ये बहुत कॉमन चीज़ है। यहाँ क्या हो रहा है, <clears throat> heat syncope, गर्मी की वजह से सप्लाई बराबर नहीं मिली, बॉडी का टेम्परेचर राइज नहीं हुआ, टेम्परेचर नहीं बढ़ा, लेकिन गर्मी की वजह से आपकी ब्लड वेसल्स डायलेट हो गई, ब्रेन को बराबर ब्लड सप्लाई नहीं मिल रही, उसकी वजह से आप क्या हो जाएगा, बीपी आपका डाउन हो जाएगा। बीपी डाउन होने की वजह से कोलैप्स कर जाएगा पर्सन। तो गर्मी की वजह से कई लोग बेहोश हो जाते हैं, जिसमें ना उनको कोई गर्मी हो लगती, ना हीट स्ट्रोक होता, ना हीट एग्जॉशन होता, बस गर्मी की वजह से बेहोश हो गए क्योंकि उनकी ब्लड वेसल्स, तो देखो गर्मी पा करके ब्लड वेसल डायलेट होती है, हम सब जानते हैं। अगर आप इस बात को नहीं जानते कि गर्मी पा के ब्लड वेसल डायलेट होती है, तो आप ये सोचो कि गर्म कपड़े को लेकर के अगर आप हाथ पे लगाओगे तो हाथ लाल होगा। क्यों लाल होगा? क्योंकि वहाँ पे लोकल ब्लड वेसल डायलेट होकर के ब्लीडिंग करती है, ब्लीडिंग नहीं करती मतलब ब्लड वहाँ पे बढ़ जाता है, उस एरिया में वेस्कुलरिटी बढ़ जाती है। ठीक है, आप देखो जब भी स्वेलिंग होती है तो एरिया जनरली थोड़ा गर्म होता है, तो वो क्यों गर्म हुआ? क्योंकि स्वेलिंग से गर्मी आई और उस गर्मी की वजह से वहाँ ब्लड वेसल्स डायलेट हो गई। तो ये कॉमन चीज़ है, कॉमन फिनोमिना है। ठीक है, तो ये हीट सिंकोप हो गया। तो ये सारी चीज़ें भी हमारे को ऑक्यूपेशनल हेल्थ में, ऑक्यूपेशनल हैजार्ड में देखने को मिलेगी। इसके बाद में टेम्परेचर जोन क्या है, तो 20 डिग्री तक का जो टेम्परेचर होता है ये हमारे लिए प्लीजेंट होता है, कूल होता है। 20 से 25 डिग्री का जो टेम्परेचर इसको कंफर्ट कूल में मानते हैं। 25 से 27 डिग्री का टेम्परेचर कंफर्ट होता है। 27 से 28 में हॉट एंड अनकंफर्टेबल चालू हो जाता है। 28 डिग्री से ऊपर में एक्सट्रीमली हॉट और 30 डिग्री से ऊपर अगर टेम्परेचर आपके आसपास है तो इंटॉलरेबल हॉट है कि आपको वो सहन नहीं होगा। ये हमारे टेम्परेचर के जोन दिए गए हैं। तो हमारे लिए प्लीजेंट एंड कूल जो जोन है वो 20 डिग्री का है, ये हमसे एग्जाम में पूछा जाता है। इसके बाद नेक्स्ट आ गया आपके एक्सट्रीम टेम्परेचर कोल्ड की बात कर रहे हैं। तो इतनी देर से हम पढ़ रहे थे एक्सट्रीम टेम्परेचर हॉट। अब कोल्ड क्या होगा, तो जो लोग बर्फ़ में रह रहे हैं, अब हमारे सैनिक है देश में बाउंड सरहदों पे ऊपर हिमाचल में काम कर रहे हैं, कारगिल में इतनी ठंड है वहाँ काम कर रहे हैं, तो सर्दी की वजह से उनको क्या क्या तरह की प्रॉब्लम होती है, या जो बर्फ़ फैक्ट्री में लोग काम कर रहे हैं उनको क्या प्रॉब्लम होती है, ये हम इसमें देखेंगे। सर राम राम तो कर लो प्लीज। <laughs> अरे राम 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 भाई, ठीक है। अब देखो ये चीज़ है, एक तो होता है हमारे पास में फ्रोस्ट बाइट और एक होता है ट्रेंच फुट, दो अलग अलग चीज़ें। ट्रेंच फुट तो आपको समझ में आ जाएगा। ट्रेंच फुट क्या है? ट्रेंच फुट ऐसा होता है, बारिश के सीजन में आपने जूते पहन रखे, मोजे पहन रखे, आपके जूते मोजे गीले हो गए, आपको 4 घंटे बारिश में रहना पड़ा या 4 घंटे बाद आप घर गए, आपने जब जूता उतारा, मोजा उतारा तो देखा आपका पाँव सिकुड़ गया होता है, पाँव की चमड़ी सिकुड़ गई होती है। ये बहुत कॉमन चीज़ है, सबने देखी है, उसको बोलते हैं ट्रेंच फुट। हमारे लिए दरअसल क्या है, हम तो इतना पानी में रहते नहीं, इतनी ठंड में रहते नहीं, तो घंटे 2 घंटे में वो नॉर्मल हो जाता है। लेकिन जो लोग बर्फ़ में रहते हैं उनको नॉर्मल नहीं होता ट्रेंच फुट, वो आगे जाके दिक्कत करता है। ये इमर्जन फुट, इमर्जन मतलब किसी पानी में इमर्ज हो गया, डूब गया। अब इसमें क्या होगा, दर्द होना शुरू होगा, अल्सर बन जाएंगे, गैंग्रीन हो जाएगी। तो ये कंडीशन वेट कोल्ड कंडीशन में होती है। वेट कोल्ड कंडीशन में कब होगा, जब पानी तो है लेकिन वो ठंडा पानी है, बर्फ नहीं है, बर्फ होती तो ये कंडीशन नहीं आती, ये कंडीशन नहीं आती, ठंडे पानी की वजह से कंडीशन हो रही है। दूसरी चीज़ है फ्रोस्ट बाइट। फ्रोस्ट माने बर्फ, बाइट माने खाना, तो आपको बर्फ खा रही है। बर्फीले प्रदेशों में अगर आपके पाँव बर्फ के डायरेक्ट कॉन्टेक्ट में हैं तो आपके पाँव में या हाथ में इस तरह के छाले बन जाते हैं, इस तरीके के लेजन्स बन जाते हैं, इसको फ्रोस्ट बाइट बोलते हैं। ये जनरली रेडनेस ऑफ स्किन होती है जो कि लोकलाइज होती है, बहुत ज़्यादा दर्द होता है, बर्निंग पेन कंडीशन लाइक हो जाती है, फिंगर्स में देखने को मिलता है, अंगूठे में देखने को मिलता है, गालों पर, नोज पर, ईयर्स पर देखने को मिलता है। ये ड्राई कोल्ड कंडीशन में होता है जब बर्फ़ होती है। बर्फ़ की वजह से होगा फ्रोस्ट बाइट और बर्फीले पानी की वजह से होगा ट्रेंच फुट। इसके अलावा इसमें एक चीज़ और होती है चिलबेंस। चिलबेंस क्या होती है? ठंडी हवा की वजह से या ठंड की वजह से हमारे पाँव की जो उंगलियां हैं और अंगूठे हैं ये थोड़े रेड पड़ जाते हैं, उसको हम चिलबेंस बोलते हैं, है ना। वो थोड़ी माइनर कंडीशन है, इतनी ख़राब कंडीशन नहीं होती है चिलबेंस। इसके बाद आता है इल्यूमिनेशन। इल्यूमिनेशन मतलब प्रकाश। तो प्रकाश से कैसे आपको OccupationalHealth से प्रकाश का क्या लेना देना है? हम जहाँ काम कर रहे हैं हमको वहाँ लाइट प्रॉपर चाहिए। अगर लाइट प्रॉपर नहीं होगी तो क्या हो जाएगा, हमको दिखाई नहीं देगा, हम ढंग से काम नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो इल्यूमिनेशन में क्या है, जैसे कहता है कि जहाँ पे क्लॉथ कट, इल्यूमिनेशन की जो लिमिट है वो है लक्स। लक्स सौंदर्य साबुन नहीं, लक्स यहाँ पर लाइट की यूनिट को बोलते हैं। लाइट को लक्स नाम की यूनिट में नापा जाता है। जैसे वजन को किलोग्राम में नापते हैं, दूरी को मीटर किलोमीटर में नापते हैं, उसी तरह से लाइट को लक्स में नापा जाता है। तो यहाँ पर जहाँ पे क्लॉथ कटिंग का काम होता हो या जहाँ टेलरिंग का, फाइन मशीन का काम होता हो, 2000 से ज़्यादा लक्स के बराबर लाइट चाहिए होती है। जहाँ पे आपको हैंड राइटिंग का, ड्राफ्टिंग का, कंप्यूटर का काम है, वहाँ 1000 लाइट चाहिए आपको। जहाँ वेल्डिंग का काम है, फर्स्ट एड का काम है, वहाँ 500 चाहिए। लंच रूम में या रेस्ट रूम में 300 चाहिए। नॉर्मल रीडिंग के लिए 100 लक्स चाहिए जो हम अपने घरों में यूज कर रहे हैं, वर्क प्लेस की बात नहीं कर रहे। और ऑफिस वर्क के लिए 400 लक्स चाहिए। तो ये हमारे को इतनी लाइट की ज़रूरत होती है। अगर ये नहीं मिलेगी तो क्या क्या हो जाएगा, आई पे स्ट्रेन पड़ेगा, आंखों पे जोर पड़ेगा, हेडेक होगा, आंखों में दर्द होगा, आंखों से पानी निकलेगा, कॉर्निया का कंजेशन हो जाएगा, आई में थकान हो जाएगी और थोड़ा निस्टेगमस हो सकता है। निस्टेगमस क्या होता है, दोनों आंखों में मूवमेंट्स होती हैं, ऐसे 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 आईज मूव करती है, उसको निस्टेगमस बोलते हैं, ठीक है। ज़्यादा लाइट हो जाएगी तो क्या होगा, आंखों में डिस्कम्फर्ट होगा, चिड़चिड़ापन होगा, थकान होने लग जाएगी आंखों के अंदर, ज़्यादा लाइट होती है, ठीक है। 15 से 20 फुट की एक कैंडल सफिशिएंट होती है नॉर्मल लाइफ के लिए।
इसके बाद आता है रेडिएशन। रेडिएशन से क्या क्या प्रॉब्लम होगा? तो आयोनाइजिंग और नॉन आयोनाइजिंग दो तरह की रेडिएशन होती है। आयोनाइजिंग रेडिएशन में एक्सरे, गामा रे आती है। एक्सरे की वजह से कैंसर हो सकता है, कंजेनाइटल डिफेक्ट हो सकता है, डेथ हो सकती है। इसलिए प्रेग्नेंट लेडी का एक्सरे नहीं कराते कभी भी, क्योंकि उसके बच्चे में कंजेनाइटल डिफेक्ट देखने को मिल सकती है। अल्ट्रावायलेट रेज से क्या हो सकती है? Skin redness, premature skin ageing हो सकती है, स्किन का कैंसर हो सकता है अल्ट्रावायलेट रेज से। अल्ट्रावायलेट रेज कहाँ आती है? धूप में आती है। तो धूप में होती है तो उसकी वजह से भी कैंसर स्किन का हो सकता है, जहाँ धूप ज़्यादा पड़ती है वहाँ। स्किन के कैंसर से कौन बचाता है? स्किन के कैंसर से हमें बचाता है मिलेनिन नाम का पिगमेंट, जो हमारी चमड़ी में होता है। मिलेनिन हमको काला बनाता है। हम सोचते हैं काले हो रहे हैं, अरे काले क्या हो रहे हैं, तुमको बचा रहा है वो। तो मिलेनिन फ़ायदेमंद है। इसलिए जहाँ गर्मी ज़्यादा पड़ती है, जहाँ धूप ज़्यादा पड़ती है, वहाँ के लोग काले अपने आप हो जाते हैं। ये भगवान ने नियम बना दिया। तो अफ्रीका में लोग ज़्यादा काले हैं क्योंकि अफ्रीका में गर्मी ज़्यादा पड़ती है। इंडिया में लोग काले हैं क्योंकि इंडिया में गर्मी ज़्यादा पड़ती है। जहाँ ठंडा प्रदेश है, जहाँ गर्मी नहीं पड़ती, धूप डायरेक्ट नहीं आती, वहाँ पे लोग गोरे हैं। आप ऊपर चले जाओ, नॉर्थ में चले जाओ, यूरोप में चले जाओ, ठंड पड़ती है, अमेरिका में चले जाओ, ठंड पड़ती है, वहाँ लोग गोरे हैं क्योंकि वो धूप इतनी नहीं है, इसलिए उनको ज़रूरत ही नहीं मेलेनिन की, इसलिए उनके मेलेनिन नहीं बन रहा। हमारे को मेलेनिन की ज़रूरत है। अगर अल्ट्रावायलेट रेज हमारी बॉडी पर आएगी तो हमको कैंसर कर देगी, तो चमड़ी का कैंसर हो जाएगा। अब आपने कई बार क्रिकेटर्स को या क्रिकेट मैच में खेलते हुए देखा होगा कि नाक के यहाँ पे सफ़ेद रंग की पट्टी लगा के रखते हैं। वो सफ़ेद रंग की पट्टी किस चीज़ की होती है? अल्ट्रावायलेट रेज सबसे ज़्यादा सेंसिटिव करती है इस जगह को, इस जगह पे कैंसर करती है सबसे ज़्यादा। इसलिए जो क्रिकेटर क्रिकेट खेलते हैं वो यहाँ सफ़ेद रंग की पट्टी लगाते हैं। वो क्या होती है? वो सनस्क्रीन की पट्टी होती है, सनस्क्रीन होता है वो। सनस्क्रीन क्या करता है? उनकी स्किन को बचाता है कैंसर से, ठीक है, इसलिए होता है। इसके बाद आता है इंफ्रारेड रेज। इंफ्रारेड क्या करती है? कॉर्निया या कंजक्टिवा में बर्न कर देगी, रेटिना की इंजरी कर देगी, कैटरेक्ट कर देगी, ठीक है। और लेजर क्या करती है? स्किन और आई की प्रॉब्लम कर सकती है। और देखो, लेजर को स्किन की बीमारियों में भी उपयोग किया जाता है, लेजर को आई की बीमारी में भी उपयोग किया जाता है। लेजर से कैटरेक्ट भी ठीक करते हैं, लेजर से चश्मे का नंबर भी हटाते हैं, और लेजर से स्किन के मस्से भी हटाते हैं। तो स्किन और आई की बीमारी में भी लेजर काम आ रही है और स्किन आई की बीमारी भी करती है लेजर, ठीक है। इसके बाद आ गया बायोलॉजिकल इफेक्ट क्या क्या होते हैं। तो बायोलॉजिकल इफेक्ट दो तरह के होते हैं, एक तो सोमेटिक यानी कि आपके शरीर पे क्या इफेक्ट करेगा, और दूसरा आपके जीन पर या आपकी जेनेटिक्स पर क्या असर करेगा। तो अगर किसी को ज़्यादा रेडिएशन आ गई तो रेडिएशन से क्या हो जाएगा? रेडिएशन सिकनेस हो सकती है, है ना, रेडिएशन सिंड्रोम हो सकता है, रेडिएशन की वजह से डायरिया हो सकता है, ये प्रॉब्लम हो सकती है, है ना। रेडिएशन से लंबा डायरिया भी हो सकता है किसी को, उसको रेडिएशन एंटेराइटिस बोलते हैं, जो नॉर्मल दवाइयों से ठीक नहीं होता। उसके बाद में थोड़े दिनों के बाद ल्यूकेमिया हो सकता है, कैंसर हो सकता है, बच्चे में डेवलपमेंट में दिक्कत आ सकती है, लाइफ छोटी हो सकती है रेडिएशन के एक्सपोजर से। तो जो लोग हिरोशिमा नागासाकी में जब बम विस्फोट हुआ, एटॉमिक बम विस्फोट हुआ, तो वहाँ रेडिएशन फैली, उस रेडिएशन से बहुत सारे लोगों की लाइफ छोटी हो गई, लोग कम उम्र में मरने लगे। वहाँ जो बच्चे बाद में पैदा हुए वो बीमारियों के साथ पैदा हुए, फीटल डैमेज के साथ पैदा हुए। जेनेटिकल में क्या हुआ? जेनेटिकल में क्रोमोसोमल म्यूटेशन और पॉइंट म्यूटेशन, ये दोनों चीज़ें देखने को मिली।
इसके बाद में क्या होता है, 400 से 500 रोंजन, रोंजन जैसे मैंने यूनिट बताई थी लाइट की लक्स, उसी तरह रेडिएशन की यूनिट होती है रोंजन। तो यहाँ पे कह रहा है कि 400 से 500 रोंजन की जो डोज है ये 50% से ज़्यादा लोगों में फेटल होती है, घातक होती है। 600 से 700 रोंजन की जो डेथ है ये 100% लोगों को मार देती है, ठीक है। और मैक्सिमम परमिसिबल लेवल जो होता है 5 रेडिएशन पर ईयर का परमिसिबल लेवल है। यहाँ पर अब प्रिवेंटिव मेजर कैसे करें, रेडिएशन से कैसे बचाएं, तो जो लोग रेडिएशन वाले एरिया में काम करते हैं उनको बोलो एप्रन पहने लीड का, लेड यानी कि सीसा, सीसा जो होता है वो रेडिएशन से बचाता है। तो एप्रन पहने जिसमें शीशे की कवरिंग हो, लेड की कवरिंग हो, 0.5 mm की कवरिंग होती है। जो लोग रेडिएशन वाले एरिया में काम कर रहे हैं उनका मेडिकल एग्जामिनेशन होना चाहिए और उनको रिप्लेसमेंट ड्यूटी का होना चाहिए, यानी कि हर 2 महीने में ड्यूटी बदल जानी चाहिए। अगर आप जैसे सीटी स्कैन MRI में कोई काम कर रहा है तो MRI में तो रेडिएशन निकलती नहीं है, सीटी स्कैन में रेडिएशन निकलती है। तो सिटी टेक्नीशियन की हर 2 महीने में ड्यूटी बदल जानी चाहिए। 2 महीने उसको सिटी में लगाओ, 2 महीने MRI में लगाओ, फिर MRI वाले को इधर ले आओ, तो ये ड्यूटी बदलनी चाहिए। अगर नहीं बदल रही तो आपका अस्पताल आपके साथ धोखेबाजी कर रहा है कहीं ना कहीं, ठीक है। उसके बाद में वेंटिलेशन प्रॉपर होना चाहिए। Pregnant women should not be allowed. तो सिटी टेक्नीशियन का जो कोर्स होता है वो फीमेल को नहीं करने देते, फीमेल सिटी का कोर्स नहीं करती हैं, क्योंकि फीमेल में आगे जाके प्रेगनेंसी होगी, प्रेगनेंसी होगी तो उसके बच्चे को नुकसान हो सकता है, उसके अंडे को नुकसान कर सकता है, इसलिए फीमेल को सिटी टेक्नीशियन का कोर्स करने का मना करते हैं, ठीक है। उसके बाद में इनहेलेशन वगैरह सब अवॉइड करना है, प्रोटेक्टिव क्लॉथ कह रहे हैं। एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं इसमें बताना चाह रहा था वो है TLD बेज। TLD beige ये क्या चीज़ होती है, तो आप कभी सिटी स्कैन या MRI में जाके देखो, वहाँ जो स्टाफ है, वहाँ जो डॉक्टर, उनके यहाँ पे एक सफ़ेद रंग का छोटा सा बेज लगा हुआ होता है, उसको बोलते हैं TLD beige. TLD का मतलब क्या होता है, थर्मोल्यूमिनिसेंट डोजीमीटर। ये क्या करता है, आप जब रेडिएशन वाले एरिया में काम कर रहे हो तो उस रेडिएशन को रिकॉर्ड करता रहता है कि आप कितने एक्सपोजर हुआ है आपका, और जितना एक्सपोजर हुआ है फिर उसको हर 2 महीने में उस TLD beige की जांच करा के पता लगा सकते हैं कि इस बंदे के कितना रेडिएशन इसकी बॉडी में जा चुका है, अब इसको यहाँ नौकरी से हटा के दूसरी जगह शिफ्ट करना है अपने को, ठीक है। तो ये होता है TLD metre. TLD या ट्रांसल्यूमिनेंट थर्मल ल्यूमिनेंट डोजीमीटर जिसको बोलते हैं, TLD beige बोलते हैं। इसके बाद आता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर। आप ऐसी जगह काम कर रहे हैं जहाँ प्रेशर बहुत ज़्यादा या कम है, तो उसमें क्या होगा, तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर का क्या है, हमारे धरती के लेवल पे 760 mmHg pressure होता है। अब धरती से ऊपर जाएंगे तो प्रेशर कम होगा, धरती में नीचे जाएंगे तो प्रेशर बढ़ेगा, समुद्र के अंदर जाएंगे तो प्रेशर बढ़ेगा, ऊपर की तरफ जाएंगे तो प्रेशर घट जाएगा। हर 33 फीट समुद्र में गहराई पे जाने पर हमारे पास में 1 एटमॉस्फेरिक प्रेशर बढ़ जाता है, है ना। तो यहाँ 760 mmHg एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर होता है। तो 33 फीट जमीन पानी के अंदर गए तो एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर बढ़ गया हर 33 फीट पे। तो अब मान लो जो गोताखोर है, जो गोताखोरी का काम करता है, गोताखोरी भी तो एक नौकरी है ना, समुद्र के अंदर जाकर ढूंढते हैं कि क्या क्या चीज़ें हैं, छुपी हुई नगरियाँ ढूंढते हैं, द्वारिका नगरी ढूंढते हैं, कोई क्या ढूंढता है। तो समुद्र के अंदर गया, अब समुद्र के अंदर उसको धीरे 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 समुद्र के अंदर चला गया। तो जब वो अंदर जाता जा रहा है ना, तो प्रेशर अंदर बढ़ता जा रहा, बढ़ता जा रहा, बढ़ता जा रहा है उसके ब्लड में। अब नीचे कोई खतरा आ गया अचानक से, तो वो आदमी क्या करेगा, उसको फटाफट ऊपर खींच लिया जाएगा। जब वो गया था तो बहुत स्लो स्पीड में गया था, इसकी वजह से उसके ब्लड में गैसेस धीरे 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 घुलती गई। लेकिन जब वो वापस ऊपर आया तो एकदम सडनली लिया आया, तो उसकी गैसेज को ब्लड से बाहर निकलने का टाइम नहीं मिला और वो गैस उसके शरीर में बुलबुले बना लेती है। वो जनरली नाइट्रोजन के बुलबुले होते हैं, वो नाइट्रोजन आपके दिमाग में जाकर घुस जाती है। तो उस बीमारी को बोलते हैं हम केसन बीमारी, caisson disease. Caisson disease high pressure की डिजीज है। हाई प्रेशर नाइट्रोजन जो है दिमाग में चली जाती है, इसकी वजह से होता है। तो इलाज क्या है कि हम उसको पहले धीरे धीरे नीचे लेके गए, सडनली ऊपर लाए। अब क्या करें, सडनली नीचे लेके जाओ और फिर धीरे धीरे ऊपर लाओ, तो वापस क्या होगा, उसका लेवल जो है मेंटेन हो जाएगा। ये तो ज़मीन के अंदर की बात हुई। ज़मीन के ऊपर की बात क्या है, आप माउंटेन पे चले गए, तो माउंटेन पे जब आप चले गए तो ऊपर प्रेशर जो है हवा का कम हो जाता है, तो आपको सांस लेने में तकलीफ आती है, क्योंकि हवा में प्रेशर नहीं रहा तो आप ऑक्सीजन कैसे खींचोगे। ऑक्सीजन तो तभी खींच पाओगे जब उसमें प्रेशर ज़्यादा हो। अपन पेशेंट बीमार हो जाता है तो उसको क्या देते हैं, हाई प्रेशर ऑक्सीजन देते हैं ना, सिलेंडर में भरी होती है ऑक्सीजन, हाई प्रेशर से आती है। तो हाई प्रेशर से तो हमारा शरीर ईजिली ले सकता है, लेकिन लो प्रेशर से लेने के लिए हमारे शरीर को एफर्ट करना पड़ता है। इसलिए हम जब पहाड़ पे चलते हैं ऊपर तो हमारी दम घुटता है, सांस बढ़ती है। क्यों? क्योंकि पहाड़ में जब ऊपर जाते हैं तो प्रेशर हवा का कम हो जाता है और आपके शरीर को फिर मेहनत करनी पड़ती है। तो जो लोग वहीं रहते हैं उनके शरीर तो क्या है, उसके लिए आदत बन जाती है। तो शरीर की आदत बनना कहलाता है एक्लिमेटाइजेशन, अनुकूलन। तो उनके शरीर में क्या होता है, उनका आरबीसी का साइज बढ़ जाता है, उनका हीमोग्लोबिन ज़्यादा हो जाता है, उनका हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के लिए ज़्यादा एफिनिटी रखता है। हमारा तो नॉर्मल है, तो हम जाएंगे तो हमको वहाँ पे एक्लिमेटाइजेशन की प्रॉब्लम आएगी, ये दिक्कत आती है। तो ये जो बीमारियाँ हैं ये हमारी जो ऑक्यूपेशनल डिजीज से रिलेटेड है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट केमिकल हैजार्ड। केमिकल हमारे शरीर में जाके तो क्या क्या नुकसान करेंगे। तो केमिकल हमारे शरीर में कब कब जा सकते हैं, या तो इनहेलेशन से जा सकते हैं, यानी सूंघने से, गैस के जरिए, या इंजेक्शन से, खाने से जा सकते हैं, या केमिकल हमारे स्किन को कॉन्टेक्ट करेगा तो स्किन पे बीमारी कर सकता है, ठीक है। क्या क्या हो सकता है केमिकल हैजार्ड में? देखो लोकल टॉक्सिसिटी, लोकल मतलब जहाँ स्किन पर टच हुआ या खाया मुंह में जहाँ टच हुआ वहाँ पर प्रॉब्लम कर दी। सिस्टेमिक टॉक्सिसिटी, खाने की वजह से ब्लड में चला गया, शरीर में चला गया और किसी अंग को खराब कर रहा है तो सिस्टेमिक। अक्यूट टॉक्सिसिटी, जैसे आपके और कोई केमिकल टच में आया, टच में आते आपके शरीर को उसने प्रॉब्लम कर दी तो अक्यूट कहलाएगी। क्रोनिक टॉक्सिसिटी यानी कि लंबे समय तक एक्सपोजर रहेगा तो क्रोनिक टॉक्सिसिटी कहलाएगी।
अब यहाँ पे कौन कौन से केमिकल होते हैं, जैसे गैसेज है, carbon dioxide, carbon monoxide, carbon disulphide, ammonia, hydrogen sulphide, nitrogen, ये सारी गैसें हैं। तो इसमें कार्बन मोनोऑक्साइड की पॉइजनिंग तो आप सब जानते होंगे, ये पढ़ते थे कि बंद कमरे में अंगीठी जला के सोने से मृत्यु हो जाती है। क्यों हो जाती है? तो बंद कमरे के अंदर ऑक्सीजन बराबर होती नहीं है, तो कार्बन कम ऑक्सीजन से काम चलाता है। नॉर्मली तो कार्बन दो ऑक्सीजन से जुड़ के CO2 बनाता है, लेकिन ऑक्सीजन की कमी से कार्बन मोनोऑक्साइड बनता है। ये जहरीली गैस होती है, ये हमारे हीमोग्लोबिन से जुड़ती है और इस हीमोग्लोबिन को मीथ हीमोग्लोबिन में बदल देती है। इस मीथ हीमोग्लोबिन की वजह से हम सांस नहीं ले पाते, डेथ हो जाती है। दूसरा था डस्ट की वजह से लंग्स में डस्ट जमा हो जाता है, उसको न्यूमोकोनियोसिस कहते हैं। जैसे कोयले की डस्ट है तो एंथ्राकोसिस कहलाएगा, सिलिका की डस्ट है तो सिलिकोसिस कहलाएगा, एस्बेस्टोस की डस्ट है तो एस्बेस्टोसिस कहलाएगा, आयरन की डस्ट है तो सिडेरोसिस कहलाएगा। ये तो है इनऑर्गेनिक। ऑर्गेनिक में जैसे केन फाइबर, शुगर केन, गन्ने का फाइबर, उसकी डस्ट है तो बेगासोसिस कहलाता है। कॉटन डस्ट है, कपास की डस्ट है तो बिसिनोसिस कहलाता है। तंबाकू की डस्ट है तो टोबैकोसिस कहलाता है। या कोई घास फूस है या अनाज की डस्ट है तो उससे फार्मर्स लंग हो जाता है। ठीक है, तो फार्मर लंग जो है एक फंगस की वजह से होता है। तो ये सारी चीज़ें हो जाती हैं। आपको बस ये नाम याद रखना है, कोल डस्ट से क्या हो रहा है, सिलिका डस्ट से क्या हो रहा है, एस्बेस्टोस से क्या हो रहा है, फिर भी थोड़ा थोड़ा हम पढ़ा देंगे। मेटल हैं, lead, mercury, cadmium, manganese, beryllium, arsenic, chromium, ये सब मेटल भी नुकसान करते हैं। केमिकल में एसिड, एल्कलाई, पेस्टिसाइड्स हो गए। एसिड आपके कॉन्टेक्ट में आ गया तो जला देगा, एल्कलाई बर्न कर देगा। पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड कॉन्टेक्ट में आ गए तो वो जी घबराना, उल्टी आना, ऐसा हो सकता है। सोलवेंट्स, घुलनशील पदार्थ, ये भी नुकसान करते हैं। बेंजीन है या कार्बन बाइसल्फाइड है, ये सब क्लोरोफॉर्म है, सब नुकसान करते हैं। अगर कोई आप जहाँ काम कर रहे हो वहाँ पर क्लोरोफॉर्म काम आता है तो आप बेहोश हो सकते हो उससे। ठीक है, अब क्या होता है न्यूमोकोनियोसिस। न्यूमोकोनियोसिस क्या चीज़ है कि कोई भी डस्ट का पार्टिकल 0.5 से 3 माइक्रोन के साइज का है तो जब हम सांस लेते हैं तो हमारे लंग्स में जमा हो जाता है, और लंग्स में जमा होने के बाद क्या होता है, लंग्स के अंदर जब ये डस्ट पार्टिकल गया तो हमारी जो सेल्स है, कौन सी सेल, माइक्रोसाइट या मैक्रोफेज, ये मैक्रोफेज क्या करती है, इस पार्टिकल को खा जाती है। इस पार्टिकल को खाने के बाद वो सेल मर जाती है और यहीं जमा हो जाती है। तो हमारे शरीर में छोटे छोटे लंग्स के अंदर नोड्यूल बन जाते हैं, उसको हम बोलते हैं न्यूमोकोनियोसिस। तो क्यों होता है, केमिकल कंपोजिशन पर डिपेंड करेगा कौन सा आपने चीज़ सूंघी है, फाइन कितना है, कितना साइज था, कितने लंबे समय तक एक्सपोजर हो रहा था। और इनऑर्गेनिक ऑर्गेनिक दो तरीके का होता है। जैसे नंबर 1 आता है सिलिकोसिस, इसमें सिलिका यानी कि रेत, रेत जो होती है, ये रेत की फाइन रेत, जैसे आंधी चल रही है तो हवा आपके चली गई लंग्स में, तो अब आंधी में तो रोज़ रोज़ जाते नहीं है। तो कौन लोग हैं, एक तो माइनिंग करने वाले लोग, माइंस में जो काम करते हैं, पोट्री, जो लोग पोटेरी करते हैं यानी कि मटकी बनाने वाले लोग, सिरेमिक उद्योग में काम करने वाले लोग, सैंड ब्लास्टिंग, जहाँ पे सैंड ब्लास्टिंग होती है, जहाँ पे माइंस में ब्लास्ट होता है उसकी बात कर रहा हूँ, ये लोग बहुत कांटेक्ट में आते हैं धूले के, धुएं के, तो धूले के कांटेक्ट में आने से धूला उनके लंग्स में जाता है और जाके जमा हो जाता है, ठीक है। उससे क्या होगा, इरिटेशन होगा, कफ होगा, वो सब काम का नहीं। काम का क्या है, एक्सरे में स्नो स्टॉर्म अपीयरेंस आती है, याद रख लेना इस बात को। S for silica, S for snow storm. सीधा एग्जाम में पूछा जाता है कि कौन सी न्यूमोकोनियोसिस बीमारी में snow storm appearance x ray के अंदर देखने को मिलती है, वो होता है आपके सिलिकोसिस। कैसे रोकेंगे, कंट्रोल मेजर करोगे, लोगों को पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट दे दो, फिजिकल एग्जामिनेशन करते रहो, मास्क लगा के रखो, ये सब इनके कॉमन हैं। एस्बेस्टोसिस में क्या होगा, एस्बेस्टोसिस के अंदर भी जो एस्बेस्टोस नाम की चीज़ होती है, दो तरह का होता है, सर्पेंटाइन टाइप का और एम्फीबोलाइट टाइप का। तो ये एस्बेस्टोस का फाइन पाउडर जो है लंग्स में जमा होता है। एक्सरे में ग्राउंड ग्लास ओपेसिटी देखने को मिलती है, इसको याद रख लेना एस्बेस्टोसिस के अंदर। और जब वो आदमी स्पुटम निकालेगा तो उसमें एस्बेस्टोस बॉडीज देखने को मिलती है। इन दो तरह से डायग्नोसिस होता है, ठीक है। और हमारे पास में जो तरीका क्या है, वही तरीके हैं, कॉमन है प्रिवेंशन करने के लिए, मास्क वगैरह लगा के रखो, यही इसका तरीका होता है। इसके बाद एंथ्राकोसिस, एंथ्राकोसिस होता है कोल माइन वर्कर्स में। एंथ्राकोसिस, एंथ्रा मतलब कोयला, तो कोयला होता है एक प्रकार का, तो इसमें कोयले की डस्ट जो है वो लंग्स में जाकर के जमा हो जाएगी। लगभग 12 साल के एक्सपोजर के बाद में जब ये बीमारी चालू होती है, लगातार जो 10-12 साल तक माइंस में काम कर रहा है, ठीक है। इसके बाद में सिडेरोसिस, जब आयरन की डस्ट या फ्यूम जमा हो जाए तो जो आयरन की माइंस में काम करते हैं उनमें देखने को मिलती है। फिर आती है बेगासोसिस, ये है ऑर्गेनिक डस्ट। बेगास किसको बोलते हैं? बेगास जब हम गन्ने के मील में काम करते हैं लोग कोई, तो गन्ने का जब जूस निकालने के बाद में जो बचता है रफेज, उसका जो फाइबर है उसको बेगास बोलते हैं। तो वो बेगास इतना बारीक हो जाता है, वो पाउडर उड़ता है, तो जो वहाँ पे लोग काम कर रहे हैं उनके फेफड़ों में जाता है और फेफड़ों में जाके जमा होता है, बेगासोसिस नाम की बीमारी करता है। और वो फेफड़ों में कौन सा बेसिलाई आता है, वहाँ बेसिलाई नहीं आता, वहाँ पे फंगस आ जाता है, थर्मो एक्टिनोमाइसिस सेकेरी। सेकेरी मतलब सैकरीन, सेकेराइड से बना है शब्द है ना। तो ये किस किस में देखने को मिलेगा, जहाँ पे भी गन्ने के फाइबर का उपयोग होगा, चाहे वो केन शुगर बनाने की मिल हो या पेपर बनाते हो या कोई कार्डबोर्ड बनाते हो, गत्ते बनाते हो, तो गन्ने के उससे कचरे से गत्ता बनता है, वहाँ सब ये देखने को मिलता है। पेशेंट को ही सांस की तकलीफ होगी, ब्रीदिंग डिफिकल्टी होना, खांसी होना, खांसी में ब्लड आना, ये सब देखने को मिलेगा। और मोटलिंग मिलेगी लंग्स में, ये हमारे इंपॉर्टेंट चीज़ है, लंग्स में मोटलिंग देखने को मिलती है। करें क्या, बचाव कैसे करें, प्रिवेंशन का वही तरीका, मास्क वगैरह का उपयोग करना है, पर्सनल प्रोटेक्शन करना है, ये सब सारी चीज़ें हैं, ठीक है। और एक तरीका और है कि जो बेगास है उस बेगास के अंदर मॉइस्चर कंटेंट 20% से ज़्यादा रहेगा तो वो उड़ेगा नहीं, और उसके अंदर 2% प्रोपेनिक एसिड का अगर आप छिड़काव करोगे तो फंगस नहीं लगेगी, जो कि हमारे बीमारी कर रही है बेगास, थर्माएक्टिनोमाइसिस वाली फंगस।
इसके बाद आता है ऑर्गेनिक डस्ट में दूसरा बिसिनोसिस। बिसिनोसिस मतलब कॉटन फाइबर, बिसिनो में एन आ रहा है तो बिसिनो में एन आ रहा है, कॉटन में एन आ रहा है, बेगास में जी आ रहा है और शुगर में जी आ रहा है। तो शुगर केन फाइबर से बेगास होता है, कॉटन फाइबर से बिसिनोसिस होता है, इसे याद रख लेना है। तो NNGG। Cotton fibre textile industry में होता है, सेम सिम्टम्स है बेगास जैसे ही, ठीक है। इसमें भी लंग्स में मोटलिंग देखने को मिलती थी, बेगासोसिस में मोटलिंग देखने को मिलती थी, दोनों के अंदर सेम सेम चीज़ यहाँ पे देखने को मिलती है, ठीक है। अब इसके बाद आता है फार्मर लंग। फार्मर लंग क्या होता है, जो लोग घरों में गेहूं वगैरह फार्मर इकट्ठा रखते हैं तो उसके डस्ट को सूंघने से ये हो जाता है, ठीक है। इसके अंदर माइक्रोपोलिस्पोरा फेनी नाम का एक फंगस है, जैसे उसमें थर्मोफिलिक एक्टिनोमाइसिस था, इसमें ये माइक्रोपोलिस्पोरा फेनी है, ये भी थर्मोफिलिक एक्टिनोमाइसिस है। और इसमें सिम्टम्स वही जनरल सिम्टम्स होते हैं, ये सब याद करने की जरूरत नहीं, इतना काम का नहीं है, ठीक है। Then टोबैकोसिस, तो जो लोग तंबाकू उद्योग में काम कर रहे हैं उनको टोबैकोसिस होता है, यानी कि तंबाकू खा नहीं रहे, सूंघने की वजह से हो रहा है। इसके बाद में आ जाता है केमिकल हैजार्ड्स। तो मरकरी, कैडमियम, क्लोरोफॉर्म से किडनी खराब होती है, सॉल्वेंट अमोनिया से रेस्पिरेटरी सिस्टम की डिजीज होती है, इनऑर्गेनिक डस्ट से न्यूमोकोनियोसिस होता है, क्रोमियम से कैंसर होता है, कोई खास इतना याद करने का नहीं है ये। कार्बन टेट्राक्लोराइड से लीवर खराब होता है, विनाइल क्लोराइड से लीवर कैंसर होता है, लेड और कैडमियम से कार्डियोवेस्कुलर प्रॉब्लम्स होती है, कार्बन डाइसल्फाइड से एथेरोस्क्लेरोसिस होता है एंड फ्लोरोकार्बन से एरिथमिया होता है। ये कोई ज़्यादा खास काम का नहीं है। इसके बाद आ जाते हैं हमारे बायोलॉजिकल हैजार्ड्स। बायोलॉजिकल हैजार्ड्स कौन करेगा? Virus, fungus, bacteria and parasite करेगा। तो जैसे हम कहीं काम कर रहे हैं और वहाँ पे कोई दूसरा पेशेंट, दूसरा आदमी काम कर रहा है, वो बीमारी लेकर के आया तो उससे हमारे को बीमारी फैल रही है। लेकिन नॉर्मल कोल्ड है, इन्फ्लुएंजा है, स्कारलेट फीवर है या डिप्थीरिया, स्मॉल पॉक्स, ये किसी के भी कॉन्ट्रैक्ट से आ सकते हैं। ट्यूबरक्लोसिस, ट्यूबरक्लोसिस किन लोगों में आता है? जो पहले तो देखो मजदूर काम कर रहे हैं, वो ऊपर से सिलिका इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, तो सिलिका जो होती है ट्यूबरक्लोसिस को प्रमोट कर देती है, ठीक है। उसके बाद एंथ्रेक्स, एंथ्रेक्स किसको होगा? एंथ्रेक्स होता है चमड़ी की बीमारी, और ये किससे होती है? जानवरों से। कौन से जानवर से? जो चमड़ा उद्योग में हमारे जानवर काम में आते हैं। तो यहाँ पे एनिमल हैंडलर्स में या हैंडलर ऑफ कारकास, कारकास होता है डेड बॉडी, जानवरों की डेड बॉडी को जो हैंडल करते हैं उन लोगों के अंदर, या फिर जो हमारे चमड़ा कारखाना जो होता है वहाँ पे उन लोगों को ये बीमारी होने को चांस रहते हैं। वूल कारपेट, देखो वूल कारपेट ये बना रहे हैं, ऊन का जो कारपेट बनता है ना, वो भेड़ से या बकरी से ऊन निकालते हैं, उसके साथ में एंथ्रेक्स नाम का बेसिलाई भी आता है, तो एंथ्रेक्स हो जाती है बीमारी। इसके बाद में रिंगवर्म, रिंगवर्म कहाँ से आया? रिंगवर्म किसको बोलते हैं? रिंगवर्म एस्केरिस होता है ना, ये जानवरों से आ जाता है। किन किन को होने के चांस रहते हैं? पेट शॉप वालों को, या जो डॉग एंड कैट ब्रीडर हैं, या जो एनिमल हैंडलर हैं, इनमें चांसेस होते हैं क्योंकि बीमारी जानवरों से आती है। टिटनस, कोई भी आदमी जो मिट्टी में काम कर रहा हो या तो वो खेतीबाड़ी का काम करता हो तो मिट्टी के कॉन्टेक्ट में आता है और उससे मिट्टी से टिटनस को लेकर के आता है। तो ये सारे ऑक्यूपेशनल हैजार्ड हो गए। सिटेकोसिस, सिटेकोसिस किससे होता है? कबूतर जो क्या करता है, अपनी जो बीट करता है ना कबूतर, पोटी करता है उसकी बीट, कबूतर की जो बीट होती है उसमें सिटेकोसिस नाम का क्लेमाइडिया होता है जो ये बीमारी करता है, ठीक है। तो ये पेट शॉप वालों को प्रॉब्लम होने को मिलेगी। हुकवर्म, एंकाइलोस्टोमा नाम का एक पैरासाइट है हुकवर्म, जो कि एग्रीकल्चर लेबरर्स या माइनर्स के अंदर ये बीमारी करता है। तो ये इतना कोई ज़्यादा खास पूछने का नहीं है। रेबीज किसको होगा? जो डॉग हैंडलर्स है उनको होगा, जो डॉग की दुकान चलाते हैं, शॉप चलाते हैं, एनिमल शॉप चलाते हैं, या जो वेटनरी डॉक्टर्स हैं उनको होने के चांसेज रहते हैं, या एग्रीकल्चर वर्कर है। फंगल इन्फेक्शन फार्मर्स में या एनिमल हैंडलर्स में फंगल इन्फेक्शन के चांसेज रहेंगे। तो ये सारा हमारा कंप्लीट हो जाता है अभी तक कि कौन कौन सी बीमारियां होती हैं। इतनी सारी डिजीजेज हैं, हमने इसको थोड़ा फास्ट कराया है। अब हम आगे का लेक्चर इसका कल करेंगे, क्योंकि अभी तक जो है इसको आपको पढ़ना है। एक बार मैं रैपिडली वापस से बता देता हूँ सारा क्या क्या हमने आज पढ़ा था। ऑक्यूपेशनल डिजीज़ में ऑक्यूपेशन डिजीज़ क्या क्या होती है, फिजिकल कौन कौन से एजेंट है, फिजिकल क्या क्या प्रॉब्लम होगी। तो फिजिकल में हमने हीट पढ़ा कि हीट की वजह से हीट स्ट्रोक वगैरह हो सकता है, कोल्ड की वजह से फ्रॉस्ट बाइट हो सकता है, या चिलबेन हो सकता है, या ट्रेंच फुट हो सकता है। वाइब्रेशन की वजह से हैंड वाइब्रेशन सिंड्रोम था, नॉइज़ की वजह से ईयर में प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। केमिकल एजेंट पढ़े तो केमिकल एजेंट के अंदर क्या क्या आ गया, केमिकल में सारे हमारे न्यूमोकोनियोसिस, एंथ्रेकोसिस, बेगासोसिस, बिसिनोसिस, है ना, उसके बाद टोबैकोसिस, ये सारी चीज़ें आ गई हमारे पास में। तो ये जो सारा पढ़ा था इसको एक बार आप रिवाइज कर लीजिएगा। फिर कल हम बताएंगे कि अर्गोनॉमिक्स क्या चीज़ होती है, उसके बाद में कि कौन कौन से एक्ट हैं जो ऑक्यूपेशनल डिजीज से हमारे को इफेक्टिवली बचाते हैं। वो।